हाय एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं राधा की रसोई बाई एस जे एस। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज मैं बनाने वाली हूँ हरे मटर और आलू के निमोना। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है 200 ग्राम मटर, इसे मैंने ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड कर लिया है और दरदरा इसे किया है, बहुत बारीक नहीं करना है। और ये है मसाले, ये है हरा लहसुन, ये है लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन हरी मिर्च और ये है धनिया। तो इसका मैं फाइन पेस्ट बना लूँगी। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं डाल रही हूँ तीन से चार टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। इसो, इसे हीट होने देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, तेल गरम हो गया है। ये आलू मैंने दो मीडियम साइज़ का लिया था, इसके, इसे ऐसे मोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। अब इसे फ्राई करते हैं। इसे चलाते हुए गोल्डन ब्राउन करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन हो रहा है आलू। थोड़ी देर तक इसे और तलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए, इतना गोल्डन ब्राउन करना है इसे। तो फ्रेंड्स, अब इसमें से जो एक्स्ट्रा ऑयल था उसे निकाल दिए हैं और एक से डेढ़ चम्मच ऑयल में इस मटर को फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे चलाते हुए भून लेंगे। थोड़ी देर तक और भूनेंगे इसे। तो फ्रेंड्स देखिए, मटर फ्राई हो चुकी है। अब इसे इसी बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए, इसका कलर थोड़ा डार्क हो गया है और कढ़ाई में चिपकना भी बंद हो गया है। तो देखिए, मैं आलू तलते समय जो तेल डाली थी उसी तेल को जो निकाला था वहीं डाल रही हूँ। अब इसमें डालेंगे। तो देखिए, तेल गरम हो गया है। अब इसमें डाले हैं एक चम्मच जीरा, एक चम्मच साबुत सौंफ, एक चुटकी हींग एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसे भुनेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। देखिए फ्रेंड्स, प्याज गोल्डन ब्राउन हो रही है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच, छोटा चम्मच है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी है। अब इन सबको मिला लेंगे। ये आधा चम्मच गरम मसाला है। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर का प्यूरी बनाए हैं। अब इसे भी इसमें भुनेंगे। ये एक चम्मच नमक है, या स्वादानुसार आपको जैसा पसंद हो खाना डाल सकते हैं। अब टमाटर और मसालों को कुछ देर तक भुनेंगे जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए। देखिए, ऐसे चलाते हुए इसे भून लेंगे। जितना अच्छा भुनेंगे उतना ही टेस्ट आएगा निमोने में। चाहे कोई भी सब्ज़ी हो, अगर मसाला अच्छे से भुने तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, टमाटर और मसाले भुन चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे ये जो हरा धनिया, हरा लहसुन, हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट बनाया था, इसे भी भून लेंगे बढ़िया से। चलाते हुए कम से कम तीन से चार मिनट तक फिर भुनेंगे इसे। देखिए मसाले भून रहे हैं। इसमें थोड़ा पानी डाल के और भुनेंगे। ये पानी जो मैंने डाला है वो गर्म पानी था। गर्म पानी के साथ फिर मसालों को वापस से भुनेंगे। वापस से इसमें थोड़ा और पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भुनना है, एक ही बार ढेर सारा पानी नहीं डालना है। फिर इसे उसी प्रकार से भुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले पूरी तरह से भुन चुके हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। याद रहे, गर्म पानी मैंने कर दिया था पहले से, और आप भी गर्म पानी ही ऐड करिएगा। अब इसमें डाल लेंगे ये जो मटर और आलू फ्राई करके रखे थे, दोनों मैंने फ्राई किया था। अब इन सबको मिला लेंगे।
थोड़ा पानी और ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, अब इसमें बॉईल आ गया है। इस पर लीड लगा के पाँच से सात मिनट तक इसे और पकाएँगे। तो देखिए, ये निमोना पक रहा है। थोड़ी देर इसे एक से दो मिनट और पकाएँगे, उसके बाद दिखाते हैं। और फ्रेंड्स, मेरे तरीके से एक बार मटर निमोना बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छे बनेंगे। और मेरे तरीके से बनाए हुए निमोना अगर आपको पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट में भी बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए फ्रेंड्स, निमोना बनकर तैयार है। आलू मटर निमोना एकदम पूरी तरीके से पक गया है। अब इसमें डालेंगे एक लेमन का जूस है। बस 10 सेकेंड तक इसे पकाएँगे ये नींबू के रस के साथ मिला के, फिर तुरंत बंद कर देंगे गैस का फ्लेम। अब करते हैं गैस का फ्लेम ऑफ। तो फ्रेंड्स, आलू मटर निमोना बनकर तैयार है। अब इसे सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू मटर निमोना आप रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनेगा। एक बार मेरे तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय करिएगा। और मेरी फुल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।